studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि Siachen ग्लेशियर भारत के सिक्योरिटी इंटरेस्ट के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। आज़ादी के बाद 1947 में ही पाकिस्तान ने इलीगली कश्मीर के एक बहुत बड़े पोर्शन को एक्वायर कर लिया और उसके बाद 1949 में जो हमारी कराची एग्रीमेंट हुई थी वहाँ पर हम दोनों देशों ने म्यूचुअली डिसाइड किया था that N J nine eight four two, this is a point located right here, right, ये लास्ट डेमार्केटेड पॉइंट होगा बिटवीन भारत एंड पाकिस्तान। उसके बाद 1983 में पाकिस्तान ने ऑपरेशन अबाबील को लॉन्च किया, ठीक है, लॉन्च करने के बारे में सोच रहा था और उसकी मंशा ही कुछ ऐसी थी कि वो इस पॉइंट को यूनिलेटरली अपनी मर्जी से फर्दर नॉर्थ ईस्ट की तरफ एक्सटेंड करने की कोशिश कर रहा था। अगर ये पोर्शन एक्सटेंड हो जाता तो Siachen ग्लेशियर पाकिस्तान के कंट्रोल में चला जाता, पाकिस्तान और चाइना के बीच में एक कनेक्टिविटी बन जाती और इस कनेक्टिविटी से भारत के काफ़ी सारे important infrastructure and you know national highways जो मौजूद हैं लद्दाख और जे एंड के के रीजन में, उनकी सिक्योरिटी कहीं ना कहीं खतरे में आ सकती थी। सो, इस चीज़ को समझते हुए भारत ने 1984 में ऑपरेशन मेघदूत को लॉन्च किया, right. It was a preemptive operation, यानी कि हमने ऑपरेशन अबाबील के सक्सेसफुल होने से पहले ही अपने जाबाज ट्रूप्स को Siachen ग्लेशियर में वहां पर मौजूद करवाया और उससे सिक्योरिटी को इंश्योर किया और पाकिस्तान के ये मंसूबों को फेल करवा दिया, राइट। और 1984 से ही Siachen का कंट्रोल भारत के पास है। बहुत कठिन स्थिति में हम Siachen को कंट्रोल कर रहे हैं, राइट, लगभग 24,000 फुट की ऊंचाई पर, which is approximately 6,000 metres altitude of this particular glacier. ये Siachen को दुनिया का टॉलेस्ट बैटलफील्ड बनाता है। और अगर हम इस ग्लेशियर की लंबाई की बात करें तो आप सभी को पता है कि पूरी दुनिया में पोलर रीजन्स में ज़्यादातर ग्लेशियर मौजूद हैं और बड़े-बड़े ग्लेशियर्स हैं वो। नॉन पोलर रीजन्स में Siachen ग्लेशियर दुनिया का सेकंड लॉन्गेस्ट ग्लेशियर है, the longest glacier being the Fedchenko glacier of Tajikistan, right. और इस ग्लेशियर की सिग्निफिकेंस कुछ ऐसी है, राइट, कि ये बेसिकली शक्सगाम वैली, अक्साई चिन और काराकोरम पास के बीच में मौजूद है। इस ग्लेशियर में अगर कुछ टेररिस्ट इन्फिल्ट्रेट करने की कोशिश करते हैं तो डेफिनेटली हमारा काफ़ी सारा जो security programme and security infrastructure है in Ladakh and Jammu Kashmir valley, right, वो कॉम्प्रोमाइज हो सकता है। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि इस ग्लेशियर को हम हमेशा सिक्योर रखें। इसी वजह से भारत के जाबाज सिपाही बहुत ज़्यादा पेन लेते हुए इस ग्लेशियर की प्रोटेक्शन करते हैं और इस तरह के टेररिस्ट को वहां पर मौजूद होने से रोकते हैं, राइट। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान ने भी कुछ वहां पर अपनी साइड पे कुछ प्रबंध नहीं कर रखा। बेसिकली पाकिस्तान भी लगातार उसने भी you know इनसिक्योरिटी के चलते कुछ सोल्जर्स की वहां पर प्रेजेंस रखी है और दोनों साइड पे लगभग 5000 सोल्जर्स दोनों साइड पर मौजूद हैं, राइट। सो Siachen ग्लेशियर इस वजह से दुनिया का टॉलेस्ट बैटलफील्ड बन जाता है, जहां पर एक्चुअली दुश्मन की बंदूक और गोली से ज़्यादा it's actually the weather, right, जिसका ज़्यादा खतरा है, राइट। और इतने ऊंचे माउंटेन्स पर जब इस तरह का स्ट्रगल चलता है, कॉन्फ्लिक्ट चलता है, तो उसको हम ओरो पॉलिटिक्स कहते हैं। Oro being the mountainous, anything related to mountains it's called as oro, right. So यहाँ पर अब Siachen भारत के लिए इंपॉर्टेंट है, ये तो हम जानते हैं, लेकिन पिछले कुछ दिनों में हमारे सामने कुछ ऐसे फैक्टर्स आ रहे हैं जिसकी वजह से Siachen को खतरा है। भारत द्वारा कंट्रोल किया जाने वाला Siachen एक खतरे में है और इस खतरे की वजह से geopolitical conflicts in Indian subcontinent, South Asia ये बढ़ सकते हैं और भारत के ऊपर इसके कुछ नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकते हैं। What are these factors and Siachen में एक्चुअली क्या खतरा है, इसको समझते हैं। बट उससे पहले let me tell you that अगर आप यूपीएससी प्रिपरेशन कर रहे हैं और 2025 आपका टारगेट ईयर है कि जहां पर आप एग्जाम देकर चाहते हैं कि पहली ही अटेम्प्ट में आप इसको क्लियर कर सकें, so it's very important that you start your preparation timely. And इस चीज में स्टडी आईक्यू का पी टू आई बैच, हमारा न्यू ईयर बैच जो सेकंड बैच है वो लॉन्च हुआ है सेवनटीन्थ जनवरी को। मॉर्निंग में एट ए एम इसकी क्लासेस स्टार्ट होती हैं एंड यहाँ पर डे वन से ही आपके बेसिक्स के ऊपर हम काम करना स्टार्ट कर देते हैं। Gradually we build upon those basics, standard books को कवर कर दिया जाता है and you are made exam ready through rigorous preparation, training and mentorship. इस एक बैच के अंदर आपको सब कुछ मिलता है जो आपको यूपीएससी एग्जाम को क्लियर करने के लिए चाहिए। आपकी फाउंडेशन बिल्ड की जाएगी, क्लास के बाद आपके डाउट्स को एड्रेस करने के लिए आपको मेंटोर्स प्रोवाइड किए जाएंगे, हर हफ्ते आपके एमसीक्यू का टेस्ट होगा, यानी कि स्टार्टिंग से ही हम आपको एमसीक्यू सॉल्व करने की कैपेबिलिटी पर वर्क करेंगे। डेली मेंस आंसर राइटिंग होगी जिससे कि आपके आंसर एनरिचमेंट और इंप्रूवमेंट रहेगी। और फाउंडेशन को कंप्लीट करने के बाद ऐसा नहीं कि हमारा साथ छूट गया, नहीं, आपके प्रीलिम से पहले भी क्रैश कोर्स में हम आपका पूरा साथ देंगे। So without taking any additional charge you will be enrolled in our crash course for prelims 2025, that is SIP plus 2025। इसी के साथ साथ मेंस का एडवांस कोर्स दोबारा दिया जाएगा जहां पर पूरे सिलेबस को हम रिविजिट करेंगे और इस बार ध्यान होगा कि मेंस में बेस्ट हमने किस तरह से आंसर्स लिखने हैं। Right, after mains we will be doing interview guidance as well, जहां पर सिलेक्टेड रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स आपको गाइड करेंगे। पूरा सिलेबस आपके फाउंडेशन का, राइट, 18 जनवरी से बेसिकली क्लासेस स्टार्ट हुई हैं, विच इज टुडे। पॉलिटी से हमने शुरू किया है, 18 जनवरी 2025 तक पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स करेंगे, प्री के बाद मेंस का क्रैश कोर्स, मेंस के आंसर राइटिंग, टेस्ट सीरीज भी इसमें इंक्लूडेड है, सब कुछ इसमें इंक्लूडेड है दोस्तों। और अगर आप प्री क्लियर करते हैं तो दिल्ली एनसीआर में हमारे कैंपस में फ्री ऑफ कॉस्ट रहकर आप तैयारी कर सकते हैं, जहां पर आप हम फैकल्टीज के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में रहेंगे और कोई भी डाउट, कोई भी क्लियरेंस जो भी आपको चाहिए वो आपको इमीडिएटली मिल जाएगा। Having said that, now let us see कि दिक्कत और समस्या क्या है Siachen में। अगर पीडीएफ या फर्दर जानकारी आपको इस कोर्स के बारे में चाहिए या मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर, ठीक है, this is on Telegram, H E double L double O C H A N D A N, यहाँ पर मुझे मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। देखो दोस्तों, रिपोर्ट्स ये आ रही हैं कि there is a global crisis Siachen में, जहां पर पाया जा रहा है कि 25% of glaciers right along the line of control वो वैनिश हो चुके हैं। दरअसल पाकिस्तान के environmental प्रोटेक्शन एजेंसी राइट, इनके डॉक्टर सरदार मोहम्मद रफ़ीक खान राइट, इनका एक रिसर्च पेपर निकला है जहां पर उन्होंने बताया है कि इवन पाकिस्तान की साइड में भी बहुत सारे ग्लेशियर की मेल्टिंग होनी शुरू हो गई है and it can lead to several complications right. अब इसमें राइट ये पाया जा रहा है कि हर साल approximately 159 to 309 hectare per year ये ग्लेशियल रिट्रीट चल रहा है हिमालयाज में, राइट। और 2000 से, सन 2000 से अगर हम देखें तो ये जो Siachen ग्लेशियर वाला रीजन, Siachen ग्लेशियर में 5000 से 6000 हेक्टर को लूज किया है। आपको पर्सपेक्टिव देने के लिए मैं बताना चाहूंगा कि Chandigarh which is a union territory between Punjab and Haryana, ये जॉइंट कैपिटल भी है दोनों स्टेट्स की, इसका एरिया लगभग 11000 हेक्टर है। तो इसका मतलब आधा Chandigarh, right, half, more than half of the Chandigarh जितना एरिया Siachen ग्लेशियर का मेल्ट हो चुका है। और रिपोर्ट्स ये आ रही हैं कि बाय यू नो 2050 हो सकता है कि पूरा का पूरा ग्लेशियर ही वैनिश हो जाए। अब इस चीज़ की वजह से क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं और Bharat Pakistan relations, in fact Bharat Pakistan और चाइना के रिलेशंस पर क्या इंपैक्ट पड़ सकता है, let us try to understand that. देखो, इसमें सबसे पहले तो बात करते हैं कि भारत को क्या इंपैक्ट हो सकता है। तो देखो, हमने बहुत सा इंफ्रास्ट्रक्चर जो बनाया हुआ है वो यहाँ की कोल्ड क्लाइमेटिक कंडीशंस को देखते हुए बनाया है। जब ग्लेशियर्स मेल्ट होते हैं तो glacial lake overflows, right, glacial floods, ये सारी स्थिति पैदा होती है जिससे कि बहुत सारा डिफेंस इंफ्रास्ट्रक्चर जो हमने Siachen ग्लेशियर के आसपास बना रखा है उसको नुकसान पहुंच सकता है, राइट। तो that can impact the presence of Indian troops there. Along with this, यहाँ पर Siachen ग्लेशियर और बहुत से इस रीजन में जो ग्लेशियर मौजूद हैं वो पानी का एक इंपॉर्टेंट सोर्स बनते हैं। इनफैक्ट जो नुब्रा रिवर है, it is a tributary river of Indus and further it flows into Arabian Sea. Nubra river का जो सोर्स है that is near these glaciers. तो अगर इन ग्लेशियर्स की मेल्टिंग हो जाती है, राइट, एंड यहाँ पर प्रॉब्लम आती है तो वाटर स्कार्सिटी इस रीजन में होने की संभावना है। भारत का लद्दाख में बहुत ज़्यादा वाटर स्कार्सिटी हो सकती है और उस वजह से बहुत से लोगों का लाइवलीहुड इंपैक्ट हो सकता है। Now the most important and critical thing दोस्तों, ये पॉइंट सबसे ज़्यादा क्रिटिकल है जहां पर आपको ये समझना होगा कि कई सारे कंट्रीज के बीच में जो उनके फ्रंटियर्स और जो बॉर्डर्स को डेमार्केट किया गया है that is based on natural frontiers, यानी कि किसी रिवर के अलाइनमेंट के हिसाब से उनका बॉर्डर एग्जिस्ट करता है या फिर ग्लेशियर्स के हिसाब से बॉर्डर एग्जिस्ट करता है। सो क्लाइमेट चेंज की वजह से अगर रिवर कोर्स शिफ्ट होता है या ग्लेशियर्स मेल्ट होते हैं, that will lead to conflicts in interpretation of the exact boundary and it is bound to lead to higher geopolitical conflicts after 2050, क्योंकि वहां पर उस टाइम के बाद क्लाइमेट चेंज का impact rivers, glaciers and other ऐसे लैंडफॉर्म्स के ऊपर, टेरेन के ऊपर हमें काफ़ी देखने को मिलेगा, राइट। तो इस लिहाज से ये खतरा है और इसके ऊपर कुछ सॉलिड और ठोस कदम उठाने ज़रूरी हैं भारत और पाकिस्तान को, राइट। आइडियली तो यही है कि इनको टेबल पर बैठ के डिस्कशन करके प्रॉपरली, राइट, अपनी बाउंड्री डिस्प्यूट को रिजॉल्व करना चाहिए। एंड ऑब्वियसली इसमें कोई दो राय है ही नहीं कि पूरा का पूरा जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है that needs to be vacated by Pakistan. Pakistan needs to accept कि उसने इलीगली फोर्स को यूज़ करते हुए एंक्रोच किया है वो एरिया, और अब टाइम आ गया है कि वो रियलिटी को एक्सेप्ट करते हुए वहाँ से पीछे हट जाए, right. And otherwise you know problem काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेट ही होने वाली आने वाले दिनों में, क्योंकि पाकिस्तान भी पीछे हटेगा नहीं, राइट, एंड भारत वो भी पीछे नहीं हटेगा। इनफैक्ट हम तो कोशिश कर रहे हैं आर्टिकल 370 की एब्रोगेशन इज द स्टेप वन, जिससे कि हम पूरे कश्मीर पर अपना क्लेम ले करेंगे, राइट। सो आने वाले टाइम में जब ऐसे फ्रंटियर्स को लेकर और ज़्यादा कन्फ्यूजन होगी तो उससे कॉन्फ्लिक्ट बढ़ने की ही उम्मीद है। तो डिफेंस के मामले में भी हमें प्रिपेयर्ड रहना पड़ेगा, right. Having said that, UPSC की अगर जो तैयारी कर रहा है तो उनको बता दूं कि 2020 में आपके सामने ऐसा एक सवाल आया था, राइट, जहां पर आपको बताना था Siachen glacier is situated where, right. Comments में इसका ऑप्शन ज़रूर बताइए और मैं बहुत जल्द मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, अगले सेशन में। Till then take care, all the best and see you soon in the next video. Thank you so much.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।